हेलो व्यूअर्स, MishraClasses के एक और फ्रेश लेक्चर में आपका स्वागत है। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो।
हाँ, तो आज हम तुम लोगों के लिए बहुत बड़ी सूचना लेकर के आए हैं काउंसलिंग से संबंधित, जिसका तुम्हें बहुत बेसब्री से इंतज़ार था कि भारतवर्ष के बहुत सारे स्टेट, बहुत सारे स्टेट में से कुछ स्टेट ने तो अपनी काउंसलिंग शुरू कर दी है, लेकिन बहुत सारे स्टेट अभी काउंसलिंग शुरू नहीं किए हैं। तो बहुत सारे स्टेट में से आज हम तुमको बताने जा रहे हैं किन किन स्टेट ने काउंसलिंग की Registration Date अभी डिक्लेयर की है, अभी काउंसलिंग का पूरा प्रोफार्मा डिक्लेयर नहीं किया है और जैसे ही प्रोफार्मा पूरा डिक्लेयर करेंगे हम आपको सबसे पहले इस बात की सूचना देंगे। तो चैनल को लाइक कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे ये सूचना हम आप तक सबसे पहले पहुंचाएं, नोटिफिकेशन हमारा आप तक पहुंचता रहे और काउंसलिंग से कोई चूक न होने पाए। तो नोट कर लेना मैं आज तुमको क्या बताने जा रहा हूं। सबसे पहले बिहार, बिहार में अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, रजिस्ट्रेशन की कोई डेट नहीं आई है। बिहार वैसे भी बहुत पीछे लास्ट में काउंसलिंग डिक्लेयर करता है रजिस्ट्रेशन की डेट, और जैसे ही डिक्लेयर करेगा हम आपको बताएंगे। बिहार में के बच्चों के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी यह है कि 100 सीटें गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में बढ़ी हैं, 100 सीटें बढ़ी हैं। इसका मतलब 100 बच्चे और बिहार के डॉक्टर बनेंगे। सबसे पहले हम बताने जा रहे हैं Registration Date. आज आपको बताने जा रहे हैं हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के रजिस्ट्रेशन 4 नवंबर से स्टार्ट होगा और 10 नवंबर तक होगा। ये Registration Date हम बता रहे हैं, 4 नवंबर से स्टार्ट होगा और कब तक? 10 नवंबर तक रजिस्ट्रेशन रहेगा। इस बीच में आप रजिस्ट्रेशन जरूर करा लें। दूसरे नंबर पर हम बताने जा रहे हैं आसाम। आसाम में Registration Date आ चुकी है, 5 नवंबर से 10 नवंबर के बीच में होगा आसाम में। फिर त्रिपुरा में अभी नहीं आउट हुई है, Registration Date अभी नहीं आई है। बहुत ऐसा उसकी वेबसाइट पर है कि बहुत जल्दी हम रजिस्ट्रेशन की डेट डिक्लेयर करेंगे। उसके बाद में तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना में Registration Date 1 नवंबर से 8 नवंबर तक आ चुकी है। इस बीच में आप रजिस्ट्रेशन कराएं। उसके बाद एमपी में, एमपी में 1 नवंबर से 10 नवंबर तक रजिस्ट्रेशन की डेट है और वह यहाँ पर एमपी में पूरी काउंसलिंग की प्रोसेस का चार्ट पब्लिश कर दिया गया है। तो जिन लोगों ने एमपी में अभी रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, बहुत जल्दी आप रजिस्ट्रेशन कराएं। नेक्स्ट गुजरात की बात करें तो 2 नवंबर से 9 नवंबर के बीच रजिस्ट्रेशन आपको कराना होगा। नेक्स्ट तमिलनाडु की बात करें तो 3 नवंबर से 12 नवंबर के बीच, और नेक्स्ट यूपी की बात करें तो 5 नवंबर से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। 5 नवंबर से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। और राजस्थान की बात करें तो 1 नवंबर से 6 नवंबर के बीच में आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। तो 1 नवंबर से 6 नवंबर के बीच कराना है। और महाराष्ट्र की बात करते हैं, बहुत बच्चों को इंतज़ार था, तो महाराष्ट्र में 5 नवंबर से 12 नवंबर के बीच आपको रजिस्ट्रेशन कराना है। 12 नवंबर को शाम 5 बजे तक आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन की जो डेट दी गई है उस बीच में आप रजिस्ट्रेशन जरूर करा लें। एमपी की मैं बात कर रहा हूं तो एमपी में 1 से 10 नवंबर के बीच रजिस्ट्रेशन आपको कराना है। जिन बच्चों को प्राइवेट कॉलेज में एमपी में एडमिशन लेना है उनको 1 से 10 नवंबर के बीच में रजिस्ट्रेशन करा लेना है, समझे? क्योंकि आगे फिर उनको चांस नहीं दिया जाएगा, तो रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य होगा, ठीक है। तो ये स्टेट अपनी रजिस्ट्रेशन की डेट डिक्लेयर की है, लेकिन काउंसलिंग की प्रोसेस अभी डिक्लेयर नहीं की है। तो जैसे ही काउंसलिंग की पूरी प्रोसेस आ जाएगी हम पूरी प्रोसेस तुमको बताएंगे। और एक बात तुम्हें ध्यान रखना है, एडमिशन में किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी, कौन कौन से पेपर लगेंगे, MishraClasses की तरफ से ये बात वीडियो बना करके मैंने डाला है और वो वीडियो आप देखें। और जो कागज़ आपके तैयार नहीं है बहुत जल्दी आप तैयार कर लें। और डोमिसाइल सर्टिफिकेट ज़रूर बनवा लें, क्योंकि उसके बगैर अगर तुम्हारे पूरे पूरे नंबर भी हैं और डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं है तो स्टेट काउंसलिंग के थ्रू आप एडमिशन नहीं ले पाओगे। तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट अगर जो आपका नहीं बना है तो तुरंत आप बनवाइए।
क्योंकि काउंसलिंग की प्रोसेस जिन स्टेटों की नहीं अभी Registration Date आई है वो भी बहुत जल्दी आ जाएगी और जैसे आ जाएगी हम आपको सूचित करेंगे। ठीक है, तो आप चैनल को लाइक कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे हम तुम्हें हर पल की सूचना तुम तक पहुंचाते रहें और काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी चीज़ आपसे मिस ना होने पाए। और 11 बजे 8 तारीख लाइव क्लास मेरी रहेगी, बहुत बड़ा सरप्राइज हम देंगे और ऐसे बच्चों के लिए वो सरप्राइज होगा। बाई चांस NEET में किसी कार्ड से नंबर कम रह गए हैं, हमको क्या करना चाहिए, हम पूरी बातें तुम्हें बताएंगे, बहुत बड़ा सरप्राइज देंगे। अगर ये संडे को, सॉरी 8 तारीख को लाइव क्लास 11 बजे आपको देखना है। बेस्ट ऑफ लक। हम तो यही चाहेंगे कि भगवान करे आप सबका NEET में सिलेक्शन हो जाए, गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए और दीपावली आप डॉक्टर के रूप में मनाएं, घर में खुशियाँ आएँ। ओके।